UAE based mega construction company Emaar to start mega mall project in Srinagar, Jammu and Kashmir. LG Sinha lays foundation stone.
दूसरा मैं ये भी पढ़ रही थी कि सऊदी अरब ने भी जो ये डिसीजन लिया है कि अब इजी बेल आउट्स पर Pakistan Ko पैसे नहीं मिलेंगे, आप इजी मनी भी सऊदी अरब भी अब Pakistan Ko देने को तैयार नहीं है।
लेकिन मैं ये सोच रही थी कि देखिए अभी कुछ दिन पहले जो यूएई या सऊदी अरेबिया है उसने जो है हमें इनकार किया पैसे देने से, वो हमारे साथ जो उनके इतने ज़्यादा पुराने रिलेशंस थे।
मुल्क से भागने के चक्कर में अवाम समंदर में अपनी जानें दे रहे हैं, ऐसा तासुर क्यों मिल रहा है?
हम तो कहते थे कि इंडिया दुश्मन है, दुश्मन तो हमारे ये बने हुए हैं। कौन कहते हैं कि इंडिया वाले दुश्मन है? ये दुश्मन बने हुए हैं, वो भी हंस रहे हैं, वो इंडिया वाले channel वाले हंस रहे हैं कि ये देखो ये आपस में लड़ रहे हैं।
उन्होंने कहा तुम्हारी मैं बताती हूँ।
तो उम्मीद कर रहे थे कि स्टाफ लेवल जो एग्रीमेंट है ये हो जाएगा, लेकिन जब मैंने आज ये पढ़ा कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट पौने तीन महीनों बाद नहीं, आ,
ये छोटा सा क्लिप देखा, आगे आप पूरा वीडियो देखेंगे, थोड़ा सा वीडियो स्किप करके सीधे आप वीडियो के मेन भाग पर पहुंच सकते हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से अरब कंट्रीज़ अब Pakistan Ko पैसा नहीं दे रही हैं, साथ ही साथ जले पर नमक छिड़क रही है। कैसे कश्मीर में, भारत कश्मीर में वो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मॉल बना रही हैं, प्रोजेक्ट बना रहे हैं, मतलब एक मॉल बना रहे हैं, शॉपिंग मॉल। तो ये अपने आप में पाकिस्तान के ऊपर एक नमक है। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर बात। प्लीज़ channel को सब्सक्राइब करिएगा। मैं
Company Emaar to start mega mall project in Srinagar, Jammu and Kashmir. LG Sinha lays foundation stone. ये खबर डिफेंस डॉट पी के में भी पब्लिश हुई है। मेरी नज़र डिफेंस डॉट पी के में पब्लिश होने वाली इस खबर पर पड़ी तो पहले मैंने ये समझा कि ये हमारे कश्मीर, पाकिस्तान के कश्मीर में एमार कंपनी आ गई है और वो मेगा मॉल यहाँ पर स्टार्ट करने लगी है। तो ऐसे ही महसूस हुआ, बहुत खुशियाँ इसके ऊपर मनाई जा रही हैं और यहाँ पर ये इस तरीके से पब्लिश हुई है कि thank you UAE, Kashmir gets first FDI project post article 370, UAE's Emaar becomes first overseas company to start a mega mall project in Kashmir. देखिए, बात तो खुश होने की है। खुशी की बात इसलिए कि पूरी दुनिया में कहीं पर भी लोगों के लिए अगर कोई काम हो रहा होगा और उनको उससे सहूलत होगी तो अच्छी बात है। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले दुबई के जो इन्वेस्टर्स थे और बिजनेसमैन थे उनकी मीटिंग हुई थी, जब यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी मुस्लिम उम्मा की, उसी दौरान हमें पता चला था कि वहाँ पर कश्मीर में दुबई के लोग पहुँचे। तो तब से ही काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स जो हैं उसके हवाले से बातचीत की जा रही थी कि ये कश्मीर में अब शुरू होंगे, जैसे कि सिनेमा हॉल वहाँ पे रीस्टार्ट हुआ, फिर और भी कई चीज़ें हुई, हमने इसके ऊपर बात की। तो उसी के साथ अब, अब एमार, वहाँ पर आप जिस तरफ नज़र उठाएं तो वहाँ पर जो आप बिल्डिंग्स नज़र आती हैं, जो टावर्स नज़र आते हैं ना, उसमें से आप समझ लें कि सेवेंटी परसेंट जो हैं वो एमार के हैं, एमार ने बनाए हैं वो, और उसके ऊपर लिखा होता है वहाँ की एक है ये। यहाँ पर पाकिस्तान में या शायद इंडिया में नहीं होता, बांग्लादेश वगैरह नहीं, इस रीजन में ऐसा नहीं नज़र आता। और भी जब हम बाहर निकलते हैं वहाँ पे भी जो टावर्स या बिल्डिंग्स होती हैं उसके ऊपर जो कंस्ट्रक्शन कंपनी है उसका नाम नहीं लिखा होता, लेकिन वहाँ पर दुबई में ऐसा है, यूएई में। ये भी आपको बताएं कि ये बात कही जाती है कि जो एमार कंस्ट्रक्शन कंपनी है इसमें वहाँ के जो रूलर्स हैं और वहाँ का प्रिंस या किंग उसकी फैमिली के भी इसमें हैं एसेट्स, और यही कहा जाता है कि ये उन्हीं की कंपनी है, एक बहुत बड़ी कंपनी वहाँ पर तसव्वुर की जाती है कि Emaar, a real estate developer from the UAE, has become the first overseas company to invest in a mega mall spread over 10 lakh square feet in Srinagar, which will create more job venues and uh, many areas will benefit from this. We will also sign several MOUs with UAE during the investment summit. ये कहा है मनोज सिन्हा ने। वो क्या कह रहे हैं सुन लें।
तो मोटे तौर पर ये 500 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट है, रोजगार भी बढ़ेगा और मुझे लगता है जम्मू कश्मीर या खास तौर से श्रीनगर और आसपास के लोगों की जो लंबे समय से आकांक्षा थी वो पूरी होगी। आज यही के कार्यक्रम में यूएई से ढेर सारे इन्वेस्टर्स आए हैं। सर यहाँ।
अच्छा जी, अब ये मैंने आपको ख़बर बता दी, लेकिन मैं ये सोच रही थी कि देखिए अभी कुछ दिन पहले जो यूएई या सऊदी अरेबिया है उसने जो है हमें इनकार किया पैसे देने से। वो हमारे साथ जो उनके इतने ज़्यादा पुराने रिलेशंस थे, उन्होंने हमें कहा कि यानी जो रूल्स रेगुलेशंस हैं वो भी चेंज हुए। जैसे सऊदी अरेबिया ने मुँह उठा के हमें कह दिया कि भाई आप खुद भी पाँव पे खड़े हों, खुद भी कुछ कर लें, हमेशा तो इस तरह नहीं चलता रहेगा, अब हम और नहीं दे सकते या इस तरह नहीं देंगे, कुछ करके दिखाना होगा वगैरह वगैरह, इस तरह की चीज़ें। लेकिन इसी के साथ वो इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया में और कश्मीर में करते हुए, अब देखिए इंडिया का जो है ना वो इस पर एक बहुत बड़ा, आप जानते हैं, स्टैंड ये है कि उनका अब ये कहना है कि वो जम्मू एंड कश्मीर में इतनी डेवलपमेंट करेंगे, वहाँ पर इतना बहुत कुछ बना देंगे कि वहाँ के लोग लोगों को कुछ और नज़र ही ना आए और वो किसी और की तरफ देखें ही ना और वो कोई और आवाज़ उठाए ना, कि उनको वो तमाम चीज़ें मयस्सर आ जाएँ, वो सब कुछ मिल जाए जो कि एक आम आदमी की ज़रूरियात है, ठीक है ना। वहाँ पे यानी जॉब्स क्रिएट होंगी तो लोगों को जॉब्स मिलेंगी, वहाँ पे अगर लोगों को पैसे की कमी है, मुश्किल है, तो वो भी पूरी हो जाएगी, यानी खुशहाली। हम इसको ये कह सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर को प्रॉस्पेरस बनाने का ये एक मंसूबा है। और अभी तो ये एक ये अब जैसे मैंने बताया कि कितना बड़ा, कितने एकड़्स पे फैला हुआ ये मॉल बन रहा है, इसके अंदर कही जा रही हैं बातें कि मेडिकल सिटी भी होगा, कोई मीडिया सिटी भी होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, अगर वहाँ पर टेलीविज़न चैनल्स भी स्टार्ट हो जाते हैं वगैरह वगैरह, इस तरह बहुत सारे हो सकते हैं, तो वो लोग बेहतर जानते हैं ना। लेकिन इसमें जो है वो फिर हमारा क्या बनेगा? हम तो यहाँ पे हर बात पे जो है वो देखा नहीं मैंने आपको अभी, अगर आप मेरा पिछला प्रोग्राम देखें, हमारी जो वो पीटीआई के मलाइका साहिबा हैं, बहुत ही ज़बरदस्त दबंग बोलती हैं, उन्होंने तो पुलिस अफसरों को यूं दड़म दड़म खाक में मिला दिया। उन्होंने कहा तुम्हारी मैं बताती हूँ।
इस वक्त तो मतलब हर चीज़ पे गैर यकीनी सूरत हाल है। हमें ये नहीं पता कि अगले दो घंटे के बाद क्या और जब हम सुबह सो के उठें तो मंजरनामा क्या हो।
हम्म।
और ये बड़ी बदकिस्मती है क्योंकि रियासत का और हुकूमतों का काम ये होता है कि जी जो तज़ाद उभर रहे होते हैं ना आपके माशरे में, समाज में, उनको हल करे।
जी।
वो इसलिए हल करते हैं ताकि आपकी रियासत का बका उस पर डिपेंड करता है।
हम्म।
हमारे यहाँ हर क्राइसिस जो है, हर बुहरान जो है वो अनरिजॉल्व है। और हम देखते हैं गुज़श्ता एक बरस से, अगर आप फरवरी की डेडलाइन ले लें पिछले बरस से, अब ये मार्च आ गया, और बल्कि वो जो पूरा चेंज का जो प्रोसेस था वो तो उससे चंद माह पहले ही शुरू हो गया था। तो ये मुल्क जो है पिछले पंद्रह सोलह महीने सत्रह महीने से एक सियासी गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है और उसमें पहली मरतबा है कि कोई सिमत नहीं है।
हम्म।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से पाकिस्तान की मीडिया एकदम से खबर छापती है कि कश्मीर में बहुत बड़ी एफडीआई आने वाली है। तो कुछ पाकिस्तानी समझते हैं कि ये शायद पाकिस्तान के कश्मीर में आने वाली है और ये एफडीआई भी मुस्लिम देशों की तरफ से थी। बट जैसे ही पता चलता है कि यार ये तो हिंदुस्तान के कश्मीर में आने वाली है, तो उनकी हवा निकल जाती है यार कि मुस्लिम देश ही कश्मीर में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं यार। मोदी जी आपका आपका जवाब नहीं है, जलवा जलवा। सीरियसली ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। पाकिस्तान कश्मीर का इशू पिछले सत्तर सालों से सबसे पहले तो ऑब्वियसली अरब देश में ही गया होगा, अरब देश में ही गया होगा जहाँ पे इनके अच्छे कनेक्शन थे, क्योंकि अरब देशों के सामने तो ये लेटे होते थे। ये उनको अपना ऑब्वियसली हर पाकिस्तानी, हर सब कॉन्टिनेंट का मुस्लिम अरब अरब को लेकर एक स्पेशल थॉट रखता। अरब टर्की, क्योंकि अपने आप को अरबी और टर्की क्लेम करते हैं। शेख सबसे ज़्यादा अगर होंगे तो भारत में होंगे, सैयद अरब में एक एक दो फैमिली होंगी, लेकिन पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश में सैयद की ऑलमोस्ट कितनी लाखों फैमिली होंगी, तो आप समझ सकते हो तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यार अब दोस्तों अरब अगर कश्मीर में इन्वेस्टमेंट करेगा तो पाकिस्तानियों की तो हवा निकलेगी और पाकिस्तानियों को पैसा नहीं देगा। तो डेफिनेटली यार मोदी मैजिक है यार, ये मोदी मैजिक है। 2014 के बाद से जिस तरीके से अरब कंट्रीज़ के साथ हमारे रिलेशनशिप हुए, जो हमारा एक एरिया था जहाँ पे इतना इंटरना इंटरनेशनलाइज किया उस एरिया को और बताया गया, भारत को बदनाम किया गया, अब वहाँ पे मुस्लिम कंट्री इन्वेस्टमेंट करेगी, वो मॉल बनाएगी, तो ऑब्वियसली बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। और पाकिस्तान अब इनके हालात तो डाउन होने ही हैं, इनको ले देकर अगर इन्होंने अपने कुछ समझौते किए हैं न्यूक्लियर बम को लेकर, उसके बाद कुछ लोन वोन मिलेगा, कुछ दिन के लिए लोन चलाएंगे, फिर एक दो साल में फिर भूखे मरेंगे, फिर आई I am F के पास जाएंगे। इनका यही चलना है क्योंकि इनकी कंट्री मुफ्तखोरी की आदत पड़ चुकी है इनकी कंट्री को, ये लोग अब कुछ नहीं कर सकते। आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, प्लीज़ कमेंट में अपनी राय दें, channel को सब्सक्राइब करें।